कि मुझे लगता है सारी चीजें अफसेट है एक प्रॉब्लम दी हलकी सी वह सॉल्व हो गई है कि मैं एक बार पस लास में रीचे कर लूँ और साथ दिख भी रहा होगा बेतरी नापको चलिए तो सुरू करते हैं बच्चो पहला क्वेशन हमने जो लिया हुआ है वह आप सब देख सकते हो लिखा है टू पीपल इस्टेंडिंग टू पीपल इस्टेंडिंग ऑन दे सेम साइड ऑफ टावर सबसे पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं बहुत बड़ा देना है आ तो पहला क्वेशन हमने जो लिया हुआ है मैथमेटिक में वो देखने है टू पीपल स्टेंडिंग ऑन दे सेम साइड ऑफ टावर इन इस्टेट लाइन विद इट विद इसन दे अंगिल अफ अप टावर अगर हाइट ऑफ टावर को अगर हम देखें तो वह कितना है है हा तो फाइंड डिस्टेंस बिट्वीन दा टू पीपल ठीक है हमें क्या निकालना है टू पीपल के बीच की टोटर जो डिस्टेंस है वह हमें बता रहाना है क्वेशन बहुत ही यूनिक है यूनिक क्या कहें कि अगर हम देखें इस टैप के ही क्वेशन आपको पेपर मिलने वाले जिसमें टेविल पर लॉग टेविल पर बीच या अगर हम कहें कि टेगना मेंटिकल टेविल पर बेश्ट क्वेशन आपको मिलेंगे यह तो फ्टेट गरते हैं कि लिखा है टू पीपल स्टेंडिक उन देखें तो हमें एक टावर मिलेगा ठीक है टावर कुछ बना लेते हैं अच्छे से यह आपना टावर ठीक अब इन इस्टेट लाइंट टू पीपल स्टेंडिक उन दावर डो परसन है वो किस साइड में वो टावर की सेम साइड में चाहे आप इस साइड ली जैए उससाइड तो ले रही सकता आप जाहिए इसी साइड लोगे ठीक है एक परसन जो है माली जाइए अपना पीवन हो गया यह जो परसन है यह अपना पीवन हो गया है और एक परसन यहां पर ठीक है यह अपना फीटू है दोनों सेम साइड ऑप ध टावर होने चाहिए ठीक है जो एंगिल आफ एलिवेशन है बच्चों वो किन्ने डिगरी का है वो 25 डिगरी और 50 दिगरी थोड़ा सा चीजें स्टार्टिंग में थोड़ा सा ट्रिपिकल होंगी है ना क्योंकि फार्स टाम आप लोग यूज कर रहें इसको तो इसकी वज़े से थोड़ा सा ट्रिपिकल ह बट ऐसा भी नहीं कि आप समझ ना पाएं बहुत एजी वे में इसको करते चलते ठीक है परसन की जो लोकेशन है वो अपनी पीवन और हमने पीटू ले रखें सेम साइड ऑप टावर है यह हमने पीवन लिया है और इस साइड हमने पीटू ले लिया ठीक है यह दोनों परस आप से अभी काउंसल ने एक चीज आप से पूछी थी कि अगर सपोस्ट इस तरीके से आप से कहा गया कि यह एंगल जो है यहां पर यह एलफा है और यह बीटा है तो इनमें आपस में आप रिलेशन सिप बताई है तो सीधी सी बात समझने की जरूरत है यह एंगल सब को ब इस एलफा इस स्मॉलर दे बीटा यह इंपॉर्टन चीज है वैसी अगर हमसे कहा गया कि अग्यूल आफ एलिवेशन इस तरीके से 25 डिग्री और 50 डिग्री है तो अग्यूल आफ एलिवेशन इस पर्टिक्लर टावर से अगर आम नोटिस करें घ्यान से देखें तो यह वा एक्षन आप से पूछा जा सकता है ठीक है यह एंगिल हम सबका 90 डिग्री है सब को पता है ठीक है चलिए अभी थोड़ा सा डूनने में टाइम लगता है वैसे तो उन्होंने यह भी बोला था कि फोर फिंगर को अगर आप यूज कर रहे हैं तो रफ हो जाता है चलो तो टावर है वो कितना है 70 मीटर ठीक है तो इस सिचुएशन आप से पूछा जा रहा फाइंड डिस्टेंस बिट्वीन दे टू पीपल तो दोनों पर संगहां पर थे एक पर संगहारा पीवन यहां पर था और दूसरा पीटू यहां पर तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क है वो हमें बतानी है है ना आप लोगों को सही से दिख रहा है सारी चीज़े अब तो दिखी रहा होगा ना अब हम लोग यहां पर देख सकते हैं चलो तो हमें पीवन और पीटू की बीच की डिस्टेंस निकालनी है आज फाज दे है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है इसको लेके चलो तो बच्चों अब यहां पर एक बात ध्यान रखना कि 10 25 डिग्री और 20 50 डिग्री इन सबका यूच एक कॉमन सेंस हो गया है कि हमें 10 ही लेना है तो वैसे अगर हम देखें अंगिल आफ एलिवेशन में सबसे पैलो इस पॉइंट को ले लेते हैं इस इस द देखते हैं चलो तो सबसे पहले विगर बन गया complete हो गया triangle क्या लेंगे a b p1 सबसे पहले triangle ले सकते a b p1 की बात करें in triangle a b और p1 ले लिया अब हम सबको पता है कि हमें क्या लेना है 10 तभी तो दिया गया है यह सब value किसी इसी लिए दीगे कि आपको 10 ही लेना है तो 10 50 डिग् here 10 50 डिग्री is what 10 50 डिग्री क्या हो था हमारा perpendicular अपन बेस जो किया पता है नहीं पता है perpendicular कितना हो गया this is the perpendicular ठीक है particular angle की respect मगर हम देखें तो यह perpendicular है जो कितना है a b लिख सकते हो या 70 लिख सकते हो direct लिख तो 70 70 upon upon कितना हो जाएगा P1 B सही है अब 10 50 डिग्री की value हम चाहे है तो यह आप अपन 1 करके इस तरीके से 10 50 की value रखे 10 50 डिग्री कितना हो रहा है बच्छों 10 50 डिग्री is 1.1918 upon 1 is equal 70 upon P1 B सही है तो P1 B अपना निकलने जा रहा है cross multiply किया cross multiply करें तो P1 B को multiply करोंगे किस से 1.1918 से 1.1918 into P1 B is equal 70 सही है तो P1 B की value हमारी आ गई है इस समय कितनी है P1 B की value अब देखो दूनने में time लगता है चाहलो ठीक है P1 B की value कितनी हो जाएगी यहाँ पर इस तरीक से चलो तो P1 B अपना हो गया 70 upon 1.1918 ठीक है यह value आपको बता रहे है कि P1 B की value कितनी है कितनी होगी बच्छो जल्दी बताओ आपको बताना है तो फिप्टी एट पॉइंट लिख लें 58.7 ले दो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं से आगे कि ले सकते हो जा मतलब अप्टू टू डेसिमल प्लेसे तक तो जनरली आप ले इसकते हो तो यह हो गया पीवन भी आगया इसमिलरली अगर हम किस टैंगल में द आगे अधर ट्रैंगल देखें यह पीवन भी वाला यह वाला पार्ट कम्प्लीट हो गया हमें पीवन भी से रिलेटेड जो डिस्टैंस थी कौन लोगों ने निकाल दी है अब आओ आगे बढ़ता है धीर धीर थोड़ा सा स्पीड बढ़ेगी ठीक है तो अब हम लोग कौ पूरे पर्टिकुलर ट्रैंगल इस पूरे पर्टिकुलर ट्रैंगल की हम लोग बात कर रहे हैं तो अब ध्यान रखना यह चीज तो अब एबी पीटू के लिए हम फिर से वही टैन लेना पड़ेगा पर टैन कितना है 25 डिग्री तो 10 25 डिग्री इस कितना हो जाएगा बच बच्चों 10 25 डिग्री इस अब यह पर्टिकुलर हुआ ना 10 25 डिग्री के रिस्पेक्ट में पर्टिकुलर कौन वह तो पर्टिकुलर से फेक्स है वह एबी ही होगा ठीक है तो एबी लिखो या 70 लिख तो 70 अब इसका बेस क्या हुआ जब आप पूरा कम्प्लीट टैंगल ले रहे हो तो इसके रिस्पेक्ट में बेस्ट क्या हुआ बेस्ट हुआ पी टू बी ठीक है तो पी टू बी लिख दो तो बच्चों फाइलली अगर हम देखें तो 10 25 डिग्री की वैल्यू हमें रखनी पड़ेगी वह कितनी है 10 25 डिग्री इस 0.4663 अपाउट 1 इस एक्व पॉरा सा उपर यह भी फीचर है इसमें हमारा कितना आ रहा है वो देखते हैं तो यहां पर कर लो इसी साइड में तो अपना कितना आ गया क्रॉस मटिप्लाई करोंगे तो पी टू बी इंटू 0.4663 इस इक्वल क्रॉस मटिप्लाई किया 70 इंटू 1 तो वह 70 ही रहेगा तो पी टू बी इस 70 अपॉन 0.4663 ठीक है यह वैल्यू 153 नियर अबाउट आएगी एक वार रीचे कर लेता हूं 150 150.11 करके आ रही है 150.11 ठीक है ध्यान रखना तो पी टू बी आ गया अपना ठीक है पी टू बी कंप्लीट हो गया अब आओ हमारा टास्क क्या है हमारा टास्क था पी बी टू निकालना और हमारे क्या क्या आ चुके है हमारा एक आ चुका है पी बी यह देखो यह वाला यह भी आ चुका है अब टास्क दूसरा तो चलो चेंड करने कल आईए यहां पर answer निकालने का time आगया तो हमें चाहिए क्या P1-P2 ढिखऊ था सही है P2B कितना है check करो P2B है 150.1 is equal P1 P2 ही हमारा वो टास्क है जो हमें निकालना था तो P1 P2 हमारा कितना आ गया P1 P2 और प्लस P1B P1B बच्चों बताओ कितना हुआ P1B is check करो 58.7 ठीक है तो बस इसको से में ट्रांस्पोस कर देते हैं 150.1 माइनस 58.7 तो अपना P1 P2 निकल आएगा यहीं पूछा गया था कि what is the distance between the two person तो उन दोनों की बीच की distance निजे निकल लई है आपकी कितना हो गया 150.1 और माइनस कर देते हैं माइनस 58.7 ठीक है माइनस करी 11-7 हो गया फूर 9-81 और यहां पर हो गया कितना 91.4 एप्रोक्सिमेटली माल लो है ना ठीक है 91.4 मीटर में या सेंटिमीटर में चेक करो यह किस में होगी वैल्यू यह होनी चाहिए 70 मीटर में होगी आंसर तुम लोगा यह ही आ है आंसर अपना अपना देखो यह अपना आ गया पीवन पीटो मीटर में ठीक है अच्छा इन होल लंबर में अगर पूछा जाए तो 91 रखके आप छोड़ सकते हो 91 मीटर लिख दो तब भी सही है आपका ठीक है अच्छा यह बताओ आवाज आवाज बिल्कुल क्लियर है तुम लोगों को बिल्कुल क्लियर दिखाई दे र रहे हैं तो एक बार जवाब दो क्यों कौन-कौन ऑनलाइन है कम से कमेंट दो करो हमसर ऑनलाइन है विमल मिश्रा चालो यह तो यह थार्थ वो क्या नाव है यह सब चीजें अच्छे तुम्हारा 91 ही आ रहा होगा न जो लोग नहीं देख रहे हैं वो ध्यान से देख लें सारी चीजों को फ़र्स्टाइम थोड़ा सा टाइम लग रहा है अर्पित गाया वह अर्पित है अच्छा अर्पित वही वाली फीलिंग आ रही है थोड़ा स सीक रहे न हम लोगे चलो सीख लेंगे अब आते हैं अग्ला कोस्टन की तरफ ठीक है यह कोशन देखो धुआधार टाइप की क्वेश्टन है क्वेशन नम्बर टू अगर हम देखें क्वेशन नम्बर टू देखिए क्या लिख रखता है इंट्रेंगल पीक्यू आर्पिक is 24 cm means अपना जो PQ है न ये वाला PQ कहां गया हां मुझे तो ढूनना पढ़ रहा है इसमें PQ अगर हम देखें तो वो दे रख्था इन्होंने कितना 24 cm ये वाला अरे अरे लाइन को चलो तो ये अपना हो गया 24 cm ये अपना PQ हो गया 24 cm और QR हो गया कितना QR is 7 cm अब बक्सों ये राइंगधा राइंग्ध राइंगल है ज्वाक्व हो पी शॉद्र राइंग्ध राइंगल इन ट्रेग्ध मेंगल पीध राइंगल राइट एंगल अ τις क्योंद तो पाइधागोर्स वैलेदैं है ना और आपका जब प्यूर 2 सेंटी मेटं हो गया इसका मतल थेोरम भाय उजिंग पाइथागर न Всем शिरुम .स कंडिशन में अपना प्यार क्या होता है भाई हाइपोटनोस क्डिशन हिपो जी हुगा ह मारी यह अपना है है ठीक है है कौर मेंठ करे इस प्यादा था थी इरल करेब 145 को डेकल ठीक है जनली 90 डिजीक अब is called the hypotenuse to PR to the whole square is equal perpendicular कौन हुआ पर्पेंट को राइट नौ तो PQ to the whole square a plus base कितना हुआ बच्चो QR QR to the whole square चालो देखते हैं क्या क्या दे रखा है क्या प्यार निकल आएगी PR to the whole square यह important question है सरकेल का PQ बच्चों कितना हुआ 24 24 to the whole square plus QR कितना हो गया 7 इसका भी whole square 24 to the whole square is 576 maybe 576 plus 7 to the whole square is 49 है न तो यह हुआ PR to the whole square अपना आ गया है कितना 625 625 आ गया अपना पी आर्ट रूदा हो इसका तो प्यार कितना हो जाएगा अंडरूट 625 वह 625 होता है कितना 25 ठीक है मतलब PR अगर हम निकाल दें तो PR टोटल है 25 सेंटिमीटर आप ऐसे समझ लाएं यह अपना PR आ गया ठीक है टास क्या है टास्क हमें निकालना है वोट इस द रेडियस ओब दा इंस्क्राइब सरकिल इस इंस्क्राइब सरकिल की रेडियस क्या है अब एक बार टेक्निकल इमान लीदी यह पॉइंट है S सही है और यहां पर एक पॉइंट ले लेते हैं S अपने पास है और यह ले लिया पॉइंट T ठीक है जब यह एक्स है मतलब ओटी और एसक्यू दोनों सेम है मतलब यह भी एक्स हो गया आप चाहिए तो यह चीजें लिखते जाओ कहीं पर लिख लो कि ओटी जितना है क्या है बिटा ओटी मुझे दिख नहीं दा वहाँ से थोड़ा लाइट की वाज़े से ओटी जितना ह है अतना ही क्या है SQ सही है और वह इतना हो गया हमारा X हो गया सही है अब एक बात ध्यांसे सुनना हे एर QT and SQ both are tangent ध्यांसे सुनो QT and SQ both are the tangent if the two tangents अगर यहां पर देखें दो we have two tangents intersect externally कहां पर कर रही हैं intersect as point q पे that means the length of the tangents are equal means जितना qt होगा उतना ही sq होगा means यहां पर चाहओ तो लिख दो we know that we know that जहां से देखना we know that if two tangents if two tangents tangents intersect बहुत ही तगड़ा question है we know that if two tangents intersect externally ठीके if two tangents intersect externally then their length then their length length remain equal कहां सक्टे हो remain equal सब्सक्राइब आपको तो बच्चों एक बास समझ में आ गया कि इसी वजए से OT और SQ दोनों के दोनों क्या क्या sorry OT क्यों लिख रहा हूँ मैं QT लिख रहा हूँ हाँ OT और SQ हो गया तो अब एक बात बताओ जितना SQ है उतना ही तो QT है as per the condition तो क्योंकि SQ और QT दोनों के दोनों they are the tangent and intersect externally तो that's why they are equal so SQ is equal SQ is equal QT and that is also X क्योंकि SQ भी X है means ये भी अपना X हो गया सही है बच्चों अब एक बात बताओ जब ये सब चीज़े हो गई आप सबको पता है यहाँ पर पूरा पूरा PQ अगर अब देखे तो 24 है PQ पूरा कितना है बच्चों 24 cm है सही है दूसरी चीज एक और देखो PQ अगर 24 cm है तो QR कितना है QR is QR भी देख लो वो कितना है 7 है चलो इसको बात भी लिखते हैं पहले इसको कर लेता है तो PQ को PS प्लस SQ and that is 24 cm बताओ PS कितना है यहाँ पर टास्क है अपना PS किया है SQ तो सबको पता है तो PS is SQ पता है SQ is X ठीक है यह देखो SQ हो गया X और इधर 24 तो बच्चों PS फाइनली आ गया हमारा कितना 24 माइनस X ठीक है अपना 24 माइनस X अगर यह 24 माइनस X है तो डारेक्ली बच्चों बताओ कि टीयार कितना हो जाएगा टीयार कितना हो जाएगा सब लोग कमेंट में जवाब दो टीयार कितना हो जाएगा बताओ बताव ट्यागे नहुए ट्यार कितना हुआ गवेट में सब लोग आसर दो वाट इस अच्छे से ग रहा है सब है इसा नहीं सफ यह सी ट्वरी ओते जाए जितना चले जाएंगे इसको यूज करना, तो TR हमारा हो गया 7-X, बिल्कुल सही है, TR अपना आ गया 7-X, बहुत अच्छी बात है, यह आ गया 7-X, सही बच्चों, अब एक बात बताओ, यहाँ पर एक पॉइंट और ले लेते हैं, मालो यह पॉइंट अपना क्या-क्या हो गया, अपना S हो गया, T हो गया, मालो ST, R है, अपने पास, ST, U ले लेते हैं, यह पॉइंट मालो O था, रुको थोड़ा सा, यह अपना चा, 4 फिंगर यूज करो, उसने बोला है, नहीं हो रहा हम लोगों से, चलो, इरेजर यूज करते हैं, अब देखो ज़रा, यह O पॉइंट हो गया, अब एक बात करते है भाट है नहीं, यहीं है यहां पर एक पॉंट मैनल यह लिए, इस नहीं ले सकते हैं, डबलू ले लो, डबलू डबलू, डबलू डबलू, चलो, डबलू ले लिया, अब एक बात बताओ, अगर O स रीडियस की, O T, रीडियस है, तो यह भी तोлив पाट इतना मैटर नहीं करत जो समझने वाली चीज है वो देखो ध्यान से समझने वाली कौन सी चीज है कि अगर जितना PS है सर उतना ही PW होगा बोलो PS and PW दोनों की दोनों सेम होंगे क्यों फिल से वही चीज कि PS is a tangent and PW are also the tangent and both the tangent intersect externally at point P then their length are required so मतलब PS जितना होगा उतनी PW होगा मींस यह भी 24-X हुगा सही है similarly मतलब अगर हम देखें तो इस चीज को आप यह चीज लिखोगे ना यहां पर इसको चाहें तो आप लिख दो PS is equal similarly from this theorem from this theorem यह theorem है इसकी वजह से अगर वो 24 PS 24-X है चलो यह भी होगे अपना 20 PW 24-X चाहें तो इसको लिख दो from theorem इसको एक theorem लेलो तो जादा अच्छा from equation लेलो या कोई भी from statement first आपको लिखना पड़ेगा statement first ठीक है यह अपना statement first first ठीक है ऐसे कुछ लिख दो जैसे पता चलता है अब यह टिया रगना 7-X है तो बच्चों बताओ और डबलू कितना हो गया बताओ और डबलू बच्चों बताओ कितना हुआ सब लोग जवाब दो सेविन माइनस एक्स अगर सब लोग सो रहें भाई अब जग जाएं पढ़ लें मैथमेटिक जितना पढ़ना है पढ़ लो इस समय यही काम आएगी बहुत ज्यादा चलो बच्चों तो दोनों आ गया यह 24 माइनस एक सेविन माइनस एक हम सब को एक चीज पता थी बच्चो हम देख लें पहरे इसे तो प्र हमारा किता है है अच्छा एक चीज और लिख दो टी आर किसके एक पुल था तुम लोग ने पता है टी आर इस आलसो डबलू आर यह भी अपना स्टेटमेंट फस्ट की वाजाए से अगर यह सेविन माइनस एक तो यह भी सेविन माइनस एक प्र इस डिएस निकलने वाली नाओ पी आर इस गिवन पी आर इस वाट पी यह इस 25 सेंटीमेटर सही है अब पी आर को अगर लिखें है पी आर को क्या लिख सकतने पी डबलू अब प्लस डबलू आर यह आट इस आलसो 25 बच्छों बताओ पी डबलू कितना था 24 माइनस एक x plus wr is what wr is 7 minus x is equal 25 okay and 24 plus 7 that is 31 minus x minus x minus x is minus 2x is equal 25 okay so minus 2x is 25 minus 31 31 भी तो transpose होगा सारे constant एक तरफ सारे variable एक तरफ है ना तो बच्छों final answer is what according to you बताओ minus 2x और इधर अपना कितना आगया 25 minus 31 is minus 6 minus minus cancel so x is 6 by 2 that is 3 okay so final radius is 3 ठीक है बहुत बढ़िया चलो आगे बढ़ते हैं अगले question की तरह बात है अगला question देखे यह वाला from the top of a tower यह board का question है बच्छों यह है board का question ठीक है यह board ने question दिए यह board का question है ज्यान से देखे इसको third question number है इसका three from the top of a tower hundred meter high a man of jobs the angle of depression जो मैंना वो अब्जर्ब करता है कि एंगिल ओफ डिप्रेशन को मेजर करता है of two sips a and b कहां पर two sips के लिए जो एंगिल ओफ एलिए डिप्रेशन है वो तू सिप्स के लिए कितना कितना है अभी वो दे रहे हैं और पूजिट side of the tower as 45 degree and 38 respectively एक बार पढ़ ले पहले थे खुद से पर हम लोग आगे बढ़ते हैं एक बार पूरा question पढ़ लें अच्छे से ठीक है यह है question number next question number three अच्छे से पढ़िए एक बार सब लोग ने पढ़री लिया होगा है ना चलो तो लिखा था from the top of a tower 100 meter high a man observe particular man observe करता है the angle of depression of two ships a and b those ships को on the opposite side of the tower means we have a tower आप चलो figure बनाते हैं we have a tower यह पता है आई से 2023 का question है यह इस तरीके से ठीक है यह अपना टावर हो गया टावर की हाइट वगरा दीगे यह चेक करो कहीं पर टावर की हाइट है कहीं भी बिल्कुल है find the top of a tower 100 meter high तुरंत लिख दो इसको 100 meter हाई ठीक है यह अपना 100 side of the tower means अगर एक यहाँ पर है तो दूसरा बच्चों यहाँ पर होगा कहीं पर है ना चलो भी देखते हैं इनको मेन फिगर इसका तो इस तरीके से चालो यह लो बन गया ठीक है एक टावर अपना कहां पर है यह रहा टावर ए और एक टावर अपना यह ले लिए ठीक है तुरी सिप सिप अपोजिट साइट ऑप देवर एस 45 डिगरी एं 38 डिगरी इंका एंगल आप डिपरेशन बच्चों दे रख था है मींस एंगल आप डिपरेशन का मतलब समझ रहे हो क कोई अब यहां पर यह चीज़ देखना एक लिए 45 डिगरी है या बी के लिए चेक करो इस समय एक लिए कितना हो गया एक लिए कितना है 45 डिगरी अब टावर कहां है एक लिए यह रहा टावर अपना यह रहा इसके लिए अंगल आफ डिपरेशन एके लिए पॉइंट एश है 38 डिगरी साहिए बहुत आसान है बहुत ही सिंपल है यह पॉइंट ले लिया सी और इसको ले लो डी टिक इन्होंने आप से पूछा क्या इप फूट ऑप द टावर और इंड सेम और जेंटल लाइन बिल्कुल साहिए फूट ऑप द टावर और यह सब जो है ना दोनों शिप सेम और जेंटल लाइन पर ही है इन दोनों सिप के बीच की दिस्टेंट लेंगे कौन सा अब यहां पर बात देखने वाली ओफ देर गलाए एंगल यह था रिस्पेक्ट में बिके रिस्पेक्ट में तो बच्चों यह बताओ यह ब्ले टू टू अल्टने interior angle अगर यह 38 है तो यह भी तो 38 degree होगा बैसे यह 45 है अरे क्या हुआ हाँ अगर यह 38 है तो यह भी तो 38 हो गया और यह 45 है तो बच्चों यह वाला भी 45 degree हो गया टिक सबसे पहले को किस triangle गुलोगे इन triangle अगर टावर है तो इसम है लेलो आपने अचेक करेंख कर रहा है कि नहीं मुझसे एक कर रहा है कि नहीं टीघंग लीह तो यह Nash यह था यहां पर किनना है क्योंकि 10 में эти यह ले लो को ज़्यादा आसान है 10 कितना हो गया 1045 degree is equal कितना हुआ CD इसके respect में perpendicular यह हुआ CD अपन बेस कितना हो जाएगा DA चलो 1045 कितना होता है 1 upon 1 CD अपना देखो CD CD कितना है 100 और DA अपना DA ही तो पूछा जा रहा है एक तरीके से तो DA cross multiply करोगे तो DA आएगा कितना 100 ही ले लो 100 ही आएगा ठीक है 100 cm या मीटर क्वांटिटी मीटर में है तो मीटर में ही आएगी आपकी DA आगे 100 मीटर ठीक है और इसी तरीके से similarly अब लेंगे ट्रेंगल दूसरा लेलो similarly इन ट्रेंगल लोके कॉन सा CDB ले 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 थे ठीक है इन ट्रेंगल CDB ले ले लिए CDB में अब CDB में मुझे यह बताओ कि आप की एंगल कितना ले रहे है और 10 CDB के लिए कौन सा एंगी लेंगे 38 दिग्री तो 10 38 दिग्री इस कितना हो जाएगा 1038 डिग्री बच्चो 1038 डिग्री के रिस्पेक्ट में पर्पेंट कुला रफिर से भाई CT और बेस कितना हो जाएगा बच्चो BD अब यहाँ पर मैटर है थोड़ा सा सोचने वाली चीज कि BD कितना है अब 1038 की वैल्यू देखो जान बूच कि यहाँ पर इसी लिए 1038 की वैल्यू दे रखिए वो कि में है 0.78 0.78 upon 1 is equal CD upon BD ठीक है cross multiply करोगे CD हम लोगो पता है CD is 100 CD को चाहो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा उपर बढ़ाते हैं इसको चलो CD को इसको थोड़ा सा उपर बढ़ाया जाए अरे भाई बढ़ा जा ऐसे बढ़ा जाएगा ज्यादा असानी से तो कितना हुआ cross multiply करोगे नहीं CD पहले लिखो CD is 100 upon BD और इधर कितना चलोगे 0.78 upon 1 तो cross multiply करोगे कितना हो जाएगा 0.78 BD is equal 100 तो BD बच्चों कितना हो जाएगा BD is 100 upon 0.78 तो कितना हुआ यह 100 upon 0.78 कितना आजाएगा कितना हुआ यह 100 upon 0.78 पताओ कितना हो रहा है जली जली बताओ सब लोग कितना आया 100 upon 0.78 बोलो कोई आसर देगा 128 point कुछ आएगा 128.1 मालो मीटर ठीक है means यह वाला अगर हम BD देखें तो BD आया अपना कितना 128.1 और AD कितना आया था बच्चों AD चेक करो DA 100 मीटर और आप से पूछा जा रहा था कि BA कितना है means डोनों की 20 की टोटल जो डिस्टेंस है वो आपको बताना था और बता लोगे बड़ा असान है बस दोनों को प्लस कर दो तो रिक्वाइड बीएड इस रिक्वाइड बीएड इस कितना हो रहा है बैच्चों 100 और प्लस 128.1 ठीक है तो यह हो जाएगा 228.1 मीटर बट वो नीरेस्ट मीटर में ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो नीरेस्ट मीटर में आप लोग लिख देना 228 मीटर अच्छा पॉइंड को लिए ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी ठीक है जब नियरेस्ट वो बोल दें तब प्रॉब्लम हो सकते हैं कि कहते हैं कि अप्टू डेसिमल प्लेसिस बताना है तो आपको फिर अप्टू डेसिमल प्लेसिस ही वैल्यू निकाल है आपको चलिए बताइए solution देखे क्या question में दिया गया एक बार आप रीड करें फिर हम आगे बढ़ते हैं एक बार अच्छे से रीड कर लिए पूरा रीड हो गया चलो देखें कौन सबसे पहले answer दे देगा सबसे पहले answer कौन देने जा रहा है चल्दी बताओ कौन देगा answer सबसे पहले सबसे पहला question है cba cba ये वाला ये एंगल कितने निगरी चलो बता दो कौन देने जा रहा है जल्ली बता वाई cba is what cba देखें कौन बताएगा मुझस से पहले सरगिल में तो मज़ेदार आता है answer देना बट answer देने से matter नहीं करता answer लिखना भी आना चाहिए अभी तक किसी ने बताया नहीं answer क्या है चलो तो हम लोग सुरू करते हैं पढ़ना कि इन दा सबसे बहले question को पढ़ें इन दा given figure a b is the diameter बहुत अच्छी बात है sir a b अपका diameter हो गया बहुत अच्छी बात the tangent at c meets a b produce at q ठीक है जो tangent है वो c पर meet करती है और produce करते हैं कहां तक उसको q तक कर दिया ठीक है अच्छी बात है if c a b is 34 degree बहुत अच्छी बात c a b अगर हमारा 34 degree दे रखा है given क्या है यहां पर लिख दो given है एंगल c a b is 34 degree सही है अब एक बात गताओ a b is the diameter तो कहने का मतलब अगर यह भी diameter तो बेटा यह भी semi-circle है यह भी semi-circle है और यह भी semi-circle है है कि नहीं और अगर है तो angle in a semi-circle is right angle question हुआ मतलब आप यह वाला angle तो निकाल ही सकते हो तुरंद है ना यह चीज तो तुरंद आप निकाल दोगी कितने डिगरी का हो गया 90 degree का तो बताओ c b आ गया कि नहीं आया आया by applying angles of property है ना तो चलो लिखते है now हम यह लिखते है angle a c b is जैसे board में लिखना angle a c b is 90 degree क्यों क् angle in a semi circle यह लिखो तभी नंबर मिलेंगे angle in a semi circle is a semi circle semi circle s c लिख रहा हूँ ठीक है semi circle is right angle सही है angle in a semi circle is right angle इसकी वज़े से angle a c b हमारा 90 degree हो गया आइए तो सब सब पहले निकालना है by using by using क्या use करेंगे angle sub property asp बोलते है asp अगर हम यूज करें तो यह क्या हो दाएगा यह 34 degree 34 degree अब प्लस यह वाला 90 degree plus c b a is task c b हमारा task है यह तो हमें निकालना है plus angle c b a is equal 180 degree तो बच्चों बताओ c b a किता हो जाएगा c b a किता हो जाएगा 180 और जो भी है इन दोनों का plus वो minus कर दो minus 4 और इदर किता हुआ 4 हो गया 0 और 932 124 degree तो 180 minus 124 देखें किसी ने आंसर दिया 56 degree बिलकुल सही जवाब है बिलकुल सही जवाब कोई वही नहीं है बच्चों टाइम लग रहा होगा मानते हैं डाइम लग रहा है बट एक बाद ध्यान लखो यही जो समय है ना धीरे धीरे हमारे लिए कम होता जाएगा और आपके लिए चीजे आसान होती चलिए लिए इसको यूज करना थोड़ा सा ट्रिपिकल है बट फिर भी कर रहा हूं ठीक है फास्टे आए और दीरे दीरे स्पीड बहुत ज्यादा होती चली जाएगी इस पर सीखते जाएंगे ना तो एंगिल सीबी है हमारा 56 डिए अभी तो पता मुझे लिखना पढ़ रहा है बात में मैं सोच रहा हूं क्वेश्चन लिखना ही नहीं है क्वेश्चन में यहां पर वो प्रिंटेट के थ्रूँ आप लोग जो एक्स्पीरियंस लोग है बोलो गया पर लेड़ी उसको पीडियाप शो करते है ना चलो अभी तो मुझे लिखना पढ़ रहा है छिपानी जरूड़त नहीं है तुमनों से चलो यह हो गया अब हाँ एक और निकालना है हम लोगो को CQB CQB कहां से निकालो गया अरे बहुत आसान है सर CBA अगर 56 डिगरी है तो कैसे निकालनेंगे CQB निकालना बहुत आसान हो गया CQB तो ऐसे निकल जाएगा कैसे निकालो गया बत एक थियूरम है यहां पर एक प्रॉब्लम दो है भाई हमें यह निकालना है CQB तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा अब एक चीज देखो थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं अच्छी चीज है अच्छा है चलो हां तो बच्चों अगले चीज के लिए अगला ड कर लेंगे अच्छी चीज तो अब एक बाद बताव कि हम समने पढ़ा था कि एंगील बेट्वीं Tangehenain anymore यह रही ही अपनी ऐपनी टेंग एपनी ऑड आंगल बीन थे अपनी और ही अपनी कॉर्ड यहीं तो डीमर कर ぎल के अपने क्यों नॉंग मतलब एंगील क्योंसी अपनी कार यभका है अमने पात्ते है निकले वो रीजन बताना नहीं है वो लिखना भी है तबी नंबर मिलेंगे आपको आपको इसके नंबर नहीं मिले सकते हैं ठीक है आपको आता चाहें जितना हो बले आ 사용 सेंब or अरॉमरीन भी मिलेंगे जब आप यहां पर लिख सेग्मेंट था कि एंगल बिट्विन टेंजेंट एंड कॉर्ड इस एक्वल तो देंगल इंड अल्टरनेट सेग्मेंट फढ़ाने की तरीका तो भी रहेगा लास वाला c a b ठीक है means q c b is equal c a b चलो तो बच्चों यह कितना आ गया अगर यह 34 है तो वो भी 34 डिगरी ही होगा कोई बदलाओ नहीं हो सकता ठीक है तो यह भी अपना 34 डिगरी हो जाएगा ठीक है अब बचा तुम्हारा क्या अब यहां पर by using linear प्रोपर्टी प्रोपर्टी वो क्या हो जाएगा अबी सी एंगिल अबी सी प्लस एंगिल c b q is equal 180 डिगरी सही है तो बच्चों बताओ ABC पता है ABC नहीं पता है हाँ पता है ABC ABC है 56 डिगरी प्लस जो नहीं पता है वो है c b q प्लस एंगिल c b q is equal 180 तो बताओ एंगिल c b q किता हो जाएगा 180 और माइनस 56 और 180 माइनस 56 कितना हो 10 माइनस 6 4 7 माइनस 5 2 124 डिगरी c b q आ गया अपना कितना 124 डिगरी यह वाला 124 डिगरी आ गया है तो b c q में हम एंगिल सम प्रॉपर्टी लगा देते हैं by using asp in triangle b c q में ठीक है और जैसे ही आपने लगा है तो आपका आंसर क्या आ जाएगा सीधा लिखो 124 डिगरी और प्लस 34 डिगरी प्लस टास्क दिखिए c q b यही तो टास्क है c q b का c q b वही लिखा करिए है ना अच्छा कुछ लोग b q c लिखते हैं कभी कभी क्या होता टीचर को गुस्सा आ गई तो तो है नम्रकाट देगा है ना तुम वही लिख दो जो उसमें पूछा गया तो पिर अपना दिमाग माना की एंगल q माना की b q c माना की c q b आल हार सेम मैटर नहीं गरता उस टीजर के लिए उस समय तुमाही लिए बुरा हो जाएगा ठीक है c q b is किता हुआ हमारा 180 हाँ सॉरी c q b हमारा यह टोटल इसका एंगल सम प्रोपर्टी की उच करते हो 180 हो गया 124 प्लस 34 किता हुआ बच्चों 158 अब प्लस एंगल c q b is equal 180 तो final answer is c q b is 180 degree minus 158 degree 10-2 2 7-5 22 degree ठीक है आप अपने अपने answer check कर लिए बेल्कुल सही है आरव और अन्या का बिल्कुल सही गया है ठीक है बिल्कुल सही है नाक्स्ट क्वेस्चन देखिए यह है लास्ट क्वेस्चन लास्ट क्वेस्चन नम्मर 5 पढ़ाई करते रही है ना लास्ट क्वेस्चन है बताइए यह आपके लिए एक तरीके से होमबर्क रहेगा ठीक है बट पहले उससे पहले मैं इसको solve जरूर कर दे रहा हूं बताओ इसमें x y z की value कैसे निकालोगे देख लोग फिकर सही से दिख रहा है अच्छा यह बताओ आज की क्लास सारी चीज़ां सही थी अगर सही है तो थम यूज करो अगर सारी चीज़ां सही दिख रही है तो बताओगे अब अब अबड़ी मेहनद करनी पड़े इसको लिखने में बनाने में ठीक है बट मुझे लगता है कितनी मेहनद मुझे करने नहीं चाहिए वाँ सॉल्यूशन में करनी चाहिए को लिखने में नहीं करनी चाहिए वह अलएडी मुझे कॉपी करना पेस्टिंग करना इस पर थोड़ा सा भी टाइम लगेगा बट आज ही सीख लूँगा चलो तो हां एक्स बाइजेट की वैल्यू कैसे निकलेगा एक चीज़ पता है कि यह 65 और कोई इनफॉर्मिशन हमारे पास है नहीं सर्टी हमारा 65 और फिर हमें सब कुछ निकालना है बताओ कैसे निकलेगा एक बाइज चलो एक बात बताओ सीधी सी बात है हम सबको बताए कि इस सेंटर ठीक है बच्चों यह सेंटर है तो अगर हम यह हम वोंबर्ग दे रहे है लिखना तुमको है अपना खुछ से लिख Или पूरा एक वार हमें कैसकते हो जो हमारे स्कूल के बच्चे है जो अधर्य livres के बच्चे हैं ओडरो प्लाइन को इंस्टाग्राम के थूरू हमसे बात कर सकते हैं इस्टाग्राम के थूरू बात कर सकते हैं और दूसरा जो है टेलिग्राम है अधिकतर चीज़ें आप टेलिग्राम इंस्टाग्राम और इन सब के थूरू आप हमने भेज सकते हैं सही है या गलत है जो हमारे स्कूल के कि subtended angle at the center this angle SOQ यहाँ पर देखें angle SOQ is equal क्या होगा बच्चों angle SOQ is equal angle theorem अपने जो थी angle subtended at the center is double the angle subtended at the remaining part of the circle means angle Y is equal क्या हो जाएगा 2 times of X ठीक है या 2 times of angle STQ यह समझो किस वज़े से अपना as per the theorem क्या थी theorem angle subtended at the center is double the angle subtended at the remaining part of the circle by the same arc means इस arc के थूँ ठीक है चलो तो अब SOQ कितना है बच्चों यह हमें roughly हम आपको बता रहे है SOQ is by and that is equal 2 times of X सही है यह हो गया आपका और क्या information है हाँ बच्चों एक बार बताओ अब यह भी हम सबको पता है कि this is this time ST SP sorry SP is a tangent सही बात है ना SP is a tangent if SP is a tangent then the radius through this tangent is always perpendicular to each other means this angle is also 90 degree सही है यह 90 degree हो गया तो अगर यह 90 degree हो गया है तो उस condition में अगर हम देखें तो क्या X निकल सकता है बिल्कुल निकल सकता है इं ट्रेंगल ले लेते हैं ट्रेंगल T कि SR या पहले यह 90 degree लिख दो कैसे वहीं पर रख दीजिए वहाँ पर रख दीजिए वहाँ पर रख दीजिए एंगल OSR is 90 degree ठीक है वो रीजन जरूर लिखें OSR लिखने से पहले आपको यहां पर अपना statement लिखना पड़ेगा क्या लिखना पड़ेगा अपना लिखिये खुष से तो यहां पर अपना statement लिख लेंगे ठीक है यह इस तरीके से OSR मैं लिखके दिखा दे रहा हूं आपको जिससे help मिले आपको अब एक बात होता हो यह 90 यह 60 तो X निकालना आसान हो गया बाई यूजिंग एंगिल सम प्रॉपर्टी तो TSR ले लेते हैं इन ट्राइंगल TSR ठीक है TSR ट्राइंगल ले लिए अधिको टीनों एंगिल हमारे पास होंगे यह X प्लस S है 90 प्लस यह वाला अपना 65 इसेकवल 180 तो बच्चों बोलो जाये हैं 180 डिग्री माइनस 90 और माइनस 65 बोलो X की वैल्यूय आगी 180 माइनस 90 नाइनटी और 90 मायनस 65 कित्ता हो जाएगा 90 माइनस 65 बच्चों कित्ता हुआ बोलो 10 माइनस 55 7 माइनस 6 क्या बात है 15 रिईlich चेक करो, कि एक्स अगर 15 डिगरी है तो बाई कित्ता हा रहा है, तो बाई इस 2 एक्स, महलब 2 इन्टू 15, कुछ गड़वड लग रहा है, 30 डिगरी ज़रा, चेक करो, सही है, कुछ गड़वड दो नहीं हुआ, 90, 25, ओ, ओ, गड़वड कर लिया लगता है, नहीं, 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 गड़वड है, गड़वड है, ये 25 होना चाहिए, भई मैं कहूँ, कुछ तो गड़वड हो गया, कुछ तो गड़वड है दया, हमारे अर्पित हैं, वो दया खूब योज करने, 10-5, 5, 8-6, 2, तो ये 25 हो गया, और ये 25 हो गया, और ये 25 हो गया, तो ये 50 हो गया, ठीक है, बैस हो गया, कुछ न, सॉल्व, 2 into 25 दिग्री, और इथर अपना हो गया, 50 डिग्री, ये आ गया अपना, 50, ये आ गया बाई, 50 डिग्री, सही है, अब बताओ, जेड कितना हुआ, अब इसमें ये ये बाई, ये O, S, P, ले लू, हो गया, Z, बोलो, हो गया, इतने में कर देते हैं, इतने में कर दो, वाई, 50 आया, Z, अच्त, लिखने का तरीका बहुत करता है, पेपर में, इस तरीके से लिखू कहीं है, जैसे हम लिख रहे हैं, यह तो नहीं, यह तो रफली है, ठीक है, आपको बहुत ध्यान से देखना पड़े का, O, S, P ले लेते हैं, है ना, O ले लिया, S ले लिया, P ले लिया, यह बाई है अपना 50 डिग्री, 50 डिग्री, अब प्लस, कुछ चीज़ें जादा ही हो जाते हैं, बाई हो गया 50 डिग्री प्लस, हाँ, यह वाला किनना, 90, प्लस, इस साइड एंगल टोटल किनना हुआ, 60, सॉरी, Z है वो, Z is equal 180 है ना, बाई, ASP लगा रहे हैं लोग, तो 90 और 50, 140, अब प्लस Z equal 180, तो बताव Z कितना हो जाएगा, 180 minus 140, ठीक है, 40 डिग्री, चेक करो, सब लोग अपने अपने answer, correct आई है, ठीक है, मेरी तरफ से over होता है, चेक करो बच्चों, क्या आपके, अगर answer यही है, तो आप लोग, बस yes कर दो, या answer अपने लिख सकते हो, X, Y, Z की value आपकी यही आई है, या different आई है, मेरी तरफ से तो यही आएगी, ठीक है, ब अच्चा, 25 कहां से आएगा, कुछ गर्वल कर दिया, क्या, 90, 50, कहां से आ रहा है तुमारा, चेक कर लोगा, 25 कहां से आएगा, चेक कर लो, कुछ गर्वड है तुमारा, ठीक है, आदित तुमारा थोड़ा सा गर्वड है, यह values correct है, हमने चेक कर ली, X, Y और Z की value, correct है, X is 25 by 50, और Z is 40, रीजन जरूर लिए ठीक है, यह roughly मैंने इसको explain किया, ठीक है, बबाय, take care, और अपने doubts को भेजते रहना है, कोई भी doubt है, हम solve जरूर कर देंगे, घर पे, यहां पे, हर जगे हम लगे हुए हैं तुमारे लिए, मेहनत करते हो, paper easy नहीं होने जा रहा है, जैसा कि चल ठीक है, अच्छे से मेनत करिये, thank you, bye bye, take care, wise to clear you होगी, और कोई अगर इसमें कोई problem होई है, तो जरूर बता दें, टाइम लगा होगा, मानते हैं टाइम लगा होगा, क्योंकि चीजें यहां पर हम first time इसको face कर रहे हैं, इस board को first time face कर रहे हैं इसकी वज़े से, चलो, bye